नमस्कार, मैं हूँ Kamal Shrimali. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन हमारे चैनल में और April 2020 मासिक राशिफल के इस एपिसोड में। मैं बात कर रहा हूँ आप Vrishchik rashi के व्यक्तियों की, जातकों की। यह जो राशिफल है यह मून साइन पर आधारित है, अर्थात आपकी राशि पर आधारित है। अप्रैल माह में जो भी गोचर वसात स्थिति है, जो भी ग्रह परिवर्तन होंगे, उनके आधार पर यह राशिफल दिया जा रहा है। शेष जो दूसरे राशिफल या दूसरे जो गोचर के एपिसोड होते हैं उनमें सिर्फ और सिर्फ उस ग्रह का ही विवरण होता है, उस ग्रह का ही विश्लेषण होता है। यह आप ध्यान रखिएगा, चाहे वो शुक्र का हो, सूर्य का हो, मंगल का हो, सिर्फ उस ग्रह के बारे में ही जानकारी होगी उस ग्रह का आपकी राशि पर क्या असर पड़ेगा। लेकिन मासिक राशिफल में उन सभी ग्रहों का, सूर्य से लगा करके केतु तक सभी ग्रहों का आपकी राशि पर क्या प्रभाव होगा, किस सेक्टर पर शुभ या किस सेक्टर पर अशुभ प्रभाव होगा, इसी का विश्लेषण करके मैं आपको ये राशिफल सौंप रहा हूं, बता रहा हूं। हर माह के राशिफल में हम आपकी राशि के अनुसार बहुत सारे सेक्टर का विश्लेषण करते हैं। उसमें मुख्य रूप से आपकी आय और या फिर प्रॉफिट और धन और संपत्ति के बारे में, आपकी पारिवारिक सुख और भूमि भवन वाहन के सुख के बारे में, आपकी शिक्षा या संतान सुख के बारे में, रोग या शत्रुओं के बारे में, दाम्पत्य सुख या प्रेम प्रसंगों के बारे में, आपका कैरियर या पिता के सुख के बारे में, आपकी यात्राओं के बारे में और अंत में एक विशेष उपाय जिससे आपकी समस्याओं का समाधान हो पाए या जिससे आपकी जिंदगी सफल हो पाए, वह विशेष विवरण, वह विशेष उपाय मैं आपको बतलाऊंगा बोनस के रूप में। तो आइए आरंभ करते हैं। सबसे पहले आपकी राशि से इलेवेंथ हाउस अर्थात आय के बारे में, गेन के बारे में, वृद्धि के बारे में, एप्रिसिएशन के बारे में, जो भी आपके कर्मों का फल है उसके बारे में, क्योंकि यह सब कुछ ग्यारहवें भाव से देखा जाता है। राशि से ग्यारहवें भाव का अधिपति बुध है। वह बुध इस समय केंद्र में है, वह बुध इस समय शनि की राशि में है, अर्थात बुध और शनि मित्र होते हैं, इसलिए यहां पर बुध को नीचाभिलाषी होते हुए भी शुभ बोला जाएगा, अर्थात एक ऐसी स्थिति में बोला जाएगा जहां पर वो नेगेटिव नहीं कर रहा है। और साथ ही साथ बृहस्पति की दृष्टि जहां पर होती है वहां पर शुभता ही मिलती है, वहां पर पॉजिटिविटी ही मिलती है। ऐसी स्थिति में बृहस्पति की नवी दृष्टि आपकी राशि से इलेवेंथ हाउस पर है, तो गेन की स्थिति रहेगी, एप्रिसिएशन की स्थिति रहेगी। और साथ ही साथ 24 जनवरी 2020 को आपको शनि की साढ़े का समापन भी हो चुका है, अर्थात आपके जीवन में वो सुख के क्षण, वो इंप्रूवमेंट, वो प्रोग्रेस, अचीवमेंट, प्रोग्रेस, ये सब आरंभ हो चुका है। जो कुछ खराबी थी वो आप देख चुके हैं, जो कुछ भी नेगेटिविटी थी आप उसमें से निकल चुके हैं। अब अगले तीन वर्षों तक आपने जिंदगी का वह मुकाम हासिल करना है जिसको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बोला जाता है, जिसको अनएक्सपेक्टेड गेन बोला जाता है। जो आपने भोगा है उसका अवार्ड रिवार्ड आपको प्राप्त होने वाला है।
5 नवंबर 2019 से लगा करके 29 मार्च 2020 तक बृहस्पति भी राशि से सेकंड हाउस में थे, अर्थात सबसे ज्यादा बेटर कंडीशन में थे। तो अब एक प्रकार से आपके लिए ट्रेलर है ये तीन महीनों का बृहस्पति के लिए। आने वाले 30 जून 2020 तक अर्थात लगभग 93 डेज तक बृहस्पति नीच राशि में रहेंगे, जो कि वापस 30 जून को अपनी मूल त्रिकोण राशि में चले जाएंगे, धनु राशि में चले जाएंगे और वापस आपको फाइनेंशियली, वापस आपको गृह सुख, संतान सुख, मेंटल स्ट्रेंथ, इन सब चीज से इंप्रूव करेंगे, इन सब चीजों से मालामाल करेंगे। जो अभी आप ट्रेलर देखेंगे वो सेम स्थिति वापस आपको 20 नवंबर 2020 के बाद और 6 April 2021 तक देखने को मिलेगी। इसलिए मैं बोल रहा हूं कि ये एक प्रकार से ट्रेलर है, या तो शुभता का ट्रेलर होता है, नेगेटिविटी का ट्रेलर होता है। शुभ समय आप ऑलरेडी 5 नवंबर 2019 से देख चुके हैं और अब ये आपको सावधानी का या ये बोल सकते हैं सामान्यता का कुछ नेगेटिविटी के साथ में आपको ये ट्रेलर देखने का मौका मिला है। लेकिन बृहस्पति जहां जहां देखता है, जिस भाव पर दृष्टिपात करता है, वहां वहां इंप्रूवमेंट आती है, वहां वहां शुभता आती है। और उसमें से एक दृष्टि उनकी इलेवेंथ हाउस पर है, गेन हाउस पर है, अर्थात राशि से ग्यारहवें भाव पर है। ऐसी स्थिति में जो भी आप एफर्ट करेंगे, जो भी आप कर्म करेंगे, उसमें आपको नकारात्मकता नहीं मिलेगी, नेगेटिविटी नहीं मिलेगी, ना सुनने का मौका नहीं मिलेगा। उसमें हर हालत में चाहे वो गेन कम भी हो लेकिन गेन जरूर होगा। गेन कौन सी राशि को ज्यादा होगा या कौन से सेक्टर को ज्यादा होगा? सबसे पहले वो सेक्टर है जिससे मंगल कहा जाता है, लैंड और building, building material, construction, hotel restaurant, खाने पीने की चीजें, ईटेबल गुड्स, माइनिंग और herbal product, electrical goods, home appliances, acid, salt, paints, ये सब मंगल के कारक है, ये सब मंगल के बिजनेस हैं। यदि आप ये बिजनेस कर रहे हैं तो आपको गेन ज्यादा होगा, संतुष्टिपूर्ण रहेगा, क्योंकि मंगल इस समय आपकी राशि का स्वामी होकर के उच्च राशि का मोस्ट पॉजिटिव है 4 मई 2020 तक। इसलिए यह स्थिति आपके लिए बहुत ज्यादा बेटर है। सेकंड स्टेज आती है सबसे ज्यादा कंफर्टेबल कंडीशन, वह है शनि की। शनि स्वराशि का भी है, ठीक है, शनि राशि से तीसरे भाव में भी है, जहां सबसे ज्यादा शुभ माने जाते हैं, सबसे ज्यादा कारक माने जाते हैं, और वो शनि सुख भाव का स्वामी भी है। ऐसी स्थिति में जो भी काम आप शनि से संबंधित करेंगे या जो भी व्यक्ति शनि से संबंधित कार्य करते हैं या उसमें जॉब करते हैं, वो लोग भी सुखी रहेंगे, वो लोग भी ज्यादा गेन पाएंगे। सूर्य इस समय सबसे ज्यादा बेटर कंडीशन में है। सूर्य आपकी राशि कुंडली से टेंथ हाउस का एक केंद्र का अधिपति होकर के त्रिकोण से संबंध जोड़ रहा है। वो त्रिकोण जो कि पंचम भाव है, पंचम भाव आमदनी के लिए, डे टू डे की इनकम के लिए, नेम फेम के लिए, प्रसिद्धि के लिए जाना जाता है।
तो जो भी गवर्नमेंट सेक्टर में काम कर रहे हैं, जो कुछ भी ब्यूरोक्रेट्स हैं, जो भी समाज को चलाने वाले लोग हैं, पॉलिसी बनाने वाले लोग हैं, अर्थात जो सिविल सर्विसेज वाले लोग हैं, चाहे वो आईपीएस ऑफिसर हो, आईएएस ऑफिसर हो, आईएफएस ऑफिसर हो, आईआरएस ऑफिसर हो, जो भी हमारी इस देश को चलाने वाले ब्यूरोक्रेट्स हैं, वो भी इस समय काल में ज़्यादा बिजी भी रहेंगे, शाबाशी भी उनको मिलेगी और अल्टीमेटली वो सफल भी होंगे, जो भी काम उनके हाथ में आया है। अब बात करते हैं धन और संपत्ति की। धन और संपत्ति का मालिक, या ये बोल सकते हैं कि राशि से सेकंड हाउस से आपकी संचित संपत्ति, आपकी धन संपत्ति, आपकी पेरेंटल प्रॉपर्टीज, आपके ससुराल से मिलने वाला मान सम्मान, या जो कुछ भी आपको भेंट मिले, जो कुछ भी आपको सपोर्ट मिले, उसकी बात कर सकते हैं, आपकी वाणी की बात कर सकते हैं, आपकी मेंटल स्ट्रेंथ की बात कर सकते हैं, आपकी राइट आईज की बात कर सकते हैं, आंख की बात कर सकते हैं। उसका अधिपति राशि से सेकंड हाउस है और सेकंड हाउस का अधिपति आपकी राशि में या आपकी राशि से सेकंड हाउस का अधिपति बृहस्पति है, जो कि इस समय नीच राशि के चल रहे हैं, नेगेटिव चल रहे हैं। दो ऐसे ग्रहों के साथ में जो कि मारक है, जो कि क्रूर है, जो कि पापी है। शनि और मंगल की मैं बात बोल रहा हूं। शनि यहां पर बहुत ज्यादा शुभ है, मंगल भी राशि से तीसरे भाव में बहुत ज्यादा शुभ है। यहां पर पीड़ित एक ग्रह होगा, वह है बृहस्पति। चाहे उसे नीच भंग होने का सुख मिल रहा हो, उसके बावजूद भी नेगेटिव भी है, राशि से तीसरे भाव में भी है, जहां पर कि उसका पीड़ित होना निश्चित है। ऐसी स्थिति में धन और संपत्ति से संबंधित आपको बहुत सावधानी से आगे बढ़ना चाहिए। जो भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, चाहे वो शेयर में हो, लॉटरी में हो, स्पेकुलेशन में हो या कमोडिटी में हो, आपको रिस्क फैक्टर में जाने की आवश्यकता नहीं है, वहां जाने की मैं सलाह नहीं दूंगा। और फिर भी यदि आप इन्वेस्टमेंट करना ही चाहते हैं, उस सेक्टर में अप्रोच करना ही चाहते हैं, तो किसी विशेषज्ञ की सलाह लेकर के, एक्सपर्ट की ओपिनियन लेकर ही आगे बढ़े, क्योंकि इस समय काल में आपके लिए रिस्क फैक्टर बहुत ज़्यादा है। राहु राशि से आठवें भाव में है और ऐसी स्थिति में केतु सेकंड हाउस में होगा। केतु के पास में अधूरापन है, केतु के पास में वाचालता का है, केतु हाइपर एक्टिव रहता है, अर्थात इमीडिएट रिएक्शन करता है, या फिर केतु को ऐसा ग्रह बोला जा सकता है कि जो काम पहले करता है सोचता बाद में है। वह स्थिति आपकी है। और राशि से आठवां राहु है, वो आपको कंफ्यूज, वो आपको अनस्टेबल, वो आपको वेवरिंग, ये सब करने का काम भी करेगा, ये सब नेगेटिव परिणाम भी देगा। चाहे राहु उच्च राशि का है, उसके बावजूद भी आपकी राशि का शत्रु भी है और राशि से अष्टम भाव में भी है। इसलिए सब मिला करके मेरी यही रिक्वेस्ट है कि जो आपने मेहनत से पैसा कमाया है उसको ऐसे ही व्यर्थ बर्बाद मत कीजिए, बहुत सोच समझ के इन्वेस्टमेंट कीजिए और ज़रूरत नहीं है तो शांत हो जाइए।
जमीन जायदाद में जो इन्वेस्टमेंट करना है उसके लिए फिर भी स्थिति अच्छी है, क्योंकि मंगल इस समय आपकी राशि का भी स्वामी है और साथ ही साथ जमीन जायदाद का कारक भी होता है। शुभ स्थिति में है, उच्च राशि में है, राशि से थर्ड हाउस में है, इसलिए शुभ है, इसलिए सेफ है, इसलिए कारगर है। आइए अब बात करते हैं आपके पारिवारिक सुख की और साथ ही साथ भूमि, भवन और वाहन के सुख की। तो पारिवारिक सुख की जो स्थिति का स्वामी है राशि से फोर्थ हाउस से सभी सुखों के बारे में देखा जाता है। जिस शब्द के पीछे भी सुख शब्द आ जाता है वह सब कुछ राशि से चतुर्थ भाव से देखा जाता है। शरीर के सुख की बात कर दीजिए, मकान का सुख की बात कर दीजिए, संतान के सुख की बात कर दीजिए, गृहस्थ सुख की बात कर दीजिए, जिस शब्द के पीछे सुख शब्द आएगा उसके लिए आपका हृदय जिम्मेदार होता है, आपका हार्ट जिम्मेदार होते हैं, अर्थात आपका इमोशंस जिम्मेदार होता है। और इमोशंस के लिए व्यक्ति मन की बात कहता है, मेरा मन बहुत दुखी है या मन बहुत प्रसन्न है, मैं बहुत खुश हूं, यह सब कुछ मन के वशीभूत होता है। कोई भी व्यक्ति आपको गाली देगा, कहां लगेगी? हाथ पांव मुंह पर थोड़ी लगेगी। आप उसको फील करोगे, फील करके एक्शन रिएक्शन आपके दिमाग से होंगे। और इसीलिए बोला जाता है दिल और दिमाग दो चीज को कंट्रोल चंद्रमा करता है और चंद्रमा के लिए फोर्थ हाउस जिम्मेदार होता है। चंद्रमा चतुर्थ भाव का कारक होता है, क्योंकि उस चीज को सुख बोला जाता है, इमोशंस बोले जाते हैं। इसलिए चतुर्थ भाव का अधिपति शनि है और शनि इस समय सबसे बेस्ट कंडीशन में है आपकी राशि से। बहुत समय के बाद में एक प्रकार से आप ये सोच सकते हैं कि आपको वनवास से मुक्ति मिली है, वो स्थिति आपकी है। तो इस समय काल में सुख आपको भर भर के मिलेगा, बहुत ही ज्यादा मिलेगा। जैसे बहुत समय के बाद में किसी का बिछड़ा हुआ दोस्त मिला हो, या बहुत समय के बाद में किसी की संतान फौज से वापस आई हो, या बहुत बड़ी लड़ाई लड़ करके कोई विजय होकर के घर पे आया हो, जो उसका मान सम्मान होता है, जो उसकी स्थिति होती है, वह स्थिति आपकी है। बहुत संघर्ष करने के बाद में, बहुत नेगेटिव टाइम देखने के बाद में, अपना कौन है और पराया कौन है ये सब कुछ आप रियलाइज करने के बाद में ऐसी स्थिति में है जहां आपको सुख नसीब हो रहा है। वरना आपने तो नेगेटिविटी, वरना आपने दुख ही दुख, संघर्ष ही संगत, अपमान अपयश सब कुछ देख चुके हैं। आपको कुछ भी बोलने की जरूरत नहीं है। और यदि किसी की Vrishchik rashi है और वो मेरे सामने बैठ जाएगा तो इस समय रो रहा होगा, क्योंकि इतनी नेगेटिव परिस्थितियां उन्होंने देख चुकी है। और Vrishchik rashi ऐसी राशि है जहां पे चंद्रमा नीच राशि का हो जाता है, नेगेटिव हो जाता है, वो आदमी जरूरत से ज़्यादा इमोशनल होता है, लेकिन उस व्यक्ति के पास में जरूरत से ज़्यादा तेज दिमाग भी होता है, ऑब्जर्वेशन बहुत अच्छी होती है, किसी चीज़ को कैच करने की क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। सिक्के के दो पहलू होते हैं, एक पहलू अगर इमोशनल है तो दूसरा पहलू एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी उनके पास में है। इसलिए आप बहुत तेज दिमाग वाले हैं, आप बहुत ही ज़्यादा हुनरमंद व्यक्ति है, ये मैं आपको कहना चाहता हूँ। और अब इस समय आपकी समय आपके लिए बहुत अच्छा है, बहुत शुभ समय आ गया है। बहुत समय के बाद में आप इतना अच्छा और सुखद समय अपने घर में सुख भोग रहे हैं, सुख देख रहे हैं, इसके लिए मैं आपको बधाई देना चाहता हूं।
इस समय काल में छोटे भाई बहनों का सुख मिलेगा, आपको माता का सुख मिलेगा, घर गृहस्थी का सुख मिलेगा और यदि आपके पास घर नहीं है तो बहुत जल्दी आपको अपना घर मिलने वाला है या आप उस पर इन्वेस्टमेंट करने वाला है। यह समय काल चल रहा है। जमीन जायदाद के मामले में अर्थात भूमि भवन वाहन के मामले में यह समय काल आपको सपोर्ट करता है। यदि आप जमीन जायदाद में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। फिर वही स्थिति है, थोड़ा सा ओपिनियन लेकर के, एक्सपर्ट ओपिनियन लेकर के या बहुत सोच समझ करके अपने घर वाले जो दूसरे लोग हैं उनकी भी सलाह मशवरा करके यदि आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो सेफ रहेंगे। अकेले ही अपने ऊपर ही विश्वास नहीं करें या अपने आप को ही कॉन्फिडेंस में नहीं लें कि मुझे सब कुछ मालूम है या मैं बहुत होशियार हूँ, ऐसा नहीं करना है। आइए अब बात करते हैं शिक्षा की और साथ ही साथ आपके संतान सुख की। शिक्षा का अधिपति या ये बोल सकते हैं पंचम भाव बुकिश नॉलेज का है, पंचम भाव शिक्षा ग्रहण करने का है, पंचम भाव बुद्धि बल का है, पंचम भाव नेम फेम का है और पंचम भाव संतान सुख का भी है। इन सभी बातों के लिए राशि से पंचम भाव जिम्मेदार है और पंचम भाव का अधिपति बृहस्पति इस समय नेगेटिव है, नीच राशि में है। राशि से सेकंड हाउस से परिवार भी देखा जाता है, परिवार का अधिपति संतान का अधिपति दोनों ही नेगेटिव है और सेकंड हाउस से मेंटल स्ट्रेंथ स्मरण शक्ति भी देखी जाती है, तो राशि से पंचम भाव से बुद्धि बल भी देखा जाता है। ऐसी स्थिति में आप खुद कंफ्यूज हो सकते हैं। ऐसी स्थिति में जो भी आपने सेक्टर चुना है आप खुद लड़खड़ा सकते हैं कि मैंने सही सेक्टर चुना है या नहीं चुना है। बहुत से लोग इसी समय में एग्जाम देने से बचना चाहते हैं कि नहीं मैं तो वापस अगली बार जो एग्जाम होगा वो देने की सोच रहा हूं, शायद मैंने सही सब्जेक्ट नहीं लिया है, मैं शायद सब्जेक्ट चेंज करूंगा। तो कोई भी ग्रह जो नेगेटिव है उसका इंपैक्ट जरूर पड़ेगा, लेकिन ये इंपैक्ट टेम्परेरी है। आप एक बार जो भी एग्जाम आया है एग्जाम दे दीजिए, जो आपने सब्जेक्ट एक बार चूज कर लिया है उससे पीछे हटने की जरूरत नहीं है। हमेशा व्यक्ति को सीखने के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट करने ही पड़ते हैं। हर किसी को अपने आप से विद्या नहीं आ जाती है, कोई इंजेक्शन नहीं बना हुआ है, कोई ऐसी टैबलेट नहीं बनी हुई है और कोई ऐसा आशीर्वाद नहीं मिला हुआ है कि किसी व्यक्ति के शरीर पर रख दिया जाए, सर पर रख दिया जाए, उसको सारी बुक्स याद हो जाए। मेहनत करनी ही पड़ती है। तो आपको भी ये समय शुभ आ चुका है, इसलिए आप में डेवलपमेंट भी होगा, आपकी प्रोग्रेस भी होगी, लेकिन ये समय टेम्परेरी समय है, वो वीक है, इसलिए आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, एफर्ट ज़्यादा करने पड़ेंगे। और यदि आप अपने आप को कमज़ोर पाते हैं, असंतुष्ट पाते हैं, बेचैन पाते हैं, अनकंफर्टेबल पाते हैं, तो बृहस्पति के उपाय करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का आप जाप कर सकते हैं, और नहीं तो रोजाना बजरंग बाण पाठ करने की आदत डाल दीजिए, उससे आपको बहुत राहत मिलने वाली है।
शनि की तीसरी दृष्टि शुभ मानी जाती है। शनि केंद्र का मालिक होकर के राशि से थर्ड हाउस में है और शनि यहाँ पर बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। तो शनि की दृष्टि जहाँ पर पड़ रही है वह शनि साइंस का मालिक है और टेक्नोलॉजी का मालिक मंगल है। ऐसी स्थिति में साइंस एंड टेक्नोलॉजी से संबंधित जो भी जातक होंगे, जो भी व्यक्ति होंगे, जो भी स्टूडेंट्स होंगे, वो ज़्यादा राहत पाएंगे, वो ज़्यादा सफल हो सकते हैं। उनको नेगेटिविटी देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जो लोग भी इंजीनियरिंग से संबंधित है, मंगल इस समय आपकी राशि का स्वामी होकर के उच्च राशि का है, इसलिए जो भी टेक्नोलॉजी है, चाहे वो सिविल इंजीनियरिंग है, चाहे वो कंप्यूटर इंजीनियरिंग है, चाहे वो मैकेनिकल इंजीनियरिंग है और या केमिकल से संबंधित है, जो भी इंजीनियरिंग के सब्जेक्ट्स हैं, जो टेक्निकल सब्जेक्ट हैं और जो डॉक्टरी कर रहे हैं, मेडिकल में हैं, चाहे वो नर्स की ट्रेनिंग कर रहे हैं, चाहे वो रेडियोलॉजी की ट्रेनिंग कर रहे हैं, चाहे कोई और चीज़ की ट्रेनिंग कर रहे हैं, मेडिसिन या सर्जरी से संबंधित डॉक्टर बनना चाहते हैं, उन लोगों को भी यह समय काल शुभ रहेगा, पॉजिटिविटी रहेगी। स्पेशली इस समय जो भी गवर्नमेंट के एग्जाम देने वाले हैं, अर्थात गवर्नमेंट सेक्टर में ऑलरेडी उनकी जॉब है और वो अपने आप को अपग्रेड करने के लिए डिपार्टमेंट के एग्जाम देने वाले हैं, वो बहुत ज़्यादा सक्सेस होने वाले हैं। आइए अब बात करते हैं संतान सुख की। संतान का अधिपति भी बृहस्पति ही है, वो बृहस्पति ऑलरेडी नेगेटिव नीच राशि के हैं, लेकिन बृहस्पति की जहां पर दृष्टि हो रही है संतान से संतान भाव पर, संतान का सुख देखने के लिए संतान भाव से पंचम से पंचम देखना पड़ेगा, अर्थात नवम भाव देखना पड़ेगा और वहां पर बृहस्पति की दृष्टि है। ऐसी स्थिति में संतान का सुख आपको कुछ कमी के साथ में मिलेगा। मान लो आपने अपनी संतान को चार काम बोले हैं, चार काम में से वो तीन काम कर लेंगे, एक काम में वो कोई न कोई बहाना करेंगे, अर्थात हंड्रेड में से हंड्रेड परसेंट आपको सुख नहीं मिल पाएगा, कुछ कमी के साथ में सुख मिलेगा, लेकिन सुख मिलेगा। संतान की आपको केयर करनी पड़ेगी, चिंता करनी पड़ेगी, उनके साथ सपोर्ट में खड़ा होना पड़ेगा, क्योंकि इस समय संतान का अधिपति ग्रह बृहस्पति नीच राशि का नेगेटिव है, वो पीड़ित है और कोई पीड़ित हो उसकी सहायता करनी पड़ती है, सपोर्ट में खड़ा होना पड़ता है, मोटिवेशन आपको देना पड़ेगा, सपोर्ट उनका करना पड़ेगा। मान लीजिए एग्जाम का रिजल्ट आ जाता है और कुछ परसेंट की कमी के साथ में वो पास होते हैं, तो कोई बात नहीं, अगली बार ज़्यादा अच्छे ढंग से मेहनत करना, कोई बात नहीं, हो जाएगा, तुम्हारे में बहुत पोटेंशियल है, मुझे मालूम है तुम बहुत काबिल हो और आगे जाकर के बहुत सफल होने वाले हो। सिर्फ ये सेंटेंस उसको बहुत सपोर्ट कर सकता है। अब बात आती है परिवार को आगे बढ़ाने वाली, अर्थात जिनकी संतान की चाहत है, जो संतान के बारे में प्लान कर रहे हैं, सोच रहे हैं, परिवार को आगे बढ़ाने के बारे में विचार कर रहे हैं, उन लोगों को मैं इतना कहना चाहता हूं कि ये जो स्थिति है वो स्थिति इतनी कारगर नहीं है, इतनी शुभ नहीं है। इसलिए यदि आप थोड़ा सा समय पेशेंस रख देंगे, वेट कर लेंगे, तो स्थिति शायद आपके पक्ष में आ जाएगी 30 जून 2020 के पश्चात।
और जो ऑलरेडी गर्भवती हैं उन महिलाओं को, उन बहनों को, उन बेटियों को मैं स्पेशली कहना चाहता हूं कि ये समय काल ऐसा है जहां आपको बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना है, बहुत ज़्यादा सावधानी रखनी है, क्योंकि मंगल इस समय आपकी राशि से सिक्स्थ हाउस पर है, वो आपको सपोर्ट कर रहा है, लेकिन वही मंगल आपके भाग्य भाव पर दृष्टि डाल करके नेगेटिविटी को उभार भी रहा है। और बृहस्पति इस समय नेगेटिव है, नीच राशि के हैं, संतान का कारक ही नेगेटिव है, इसलिए मेडिकल ट्रीटमेंट के साथ साथ में खुद की भी सावधानी रखनी है, खुद को भी बहुत कंफर्टेबल कंडीशन में रखना है। सब काम मैं ही कर सकती हूँ, मैं तो आज तक स्टूल पे चढ़ करके ये सब सामान निकाली हूँ, तो अब कौन सी बड़ी बात है। आपने ऐसी डेयरिंग नहीं करनी, ऐसी रिस्क फैक्टर में नहीं जाना है। जहाँ पर भी आप रेगुलर सोते हैं, रेगुलर जो आपका रूम है वहीं पर आपने निवास करना है। अनजानी जगह पर कहीं पर भी आपको मालूम ही नहीं चलेगा कहाँ पर स्टेयर है, कहाँ पर सीढ़ियाँ हैं, पाँव फिसल सकता है, कैजुअलिटी हो सकती है। सावधानी जितनी रखेंगे उतना आपके लिए शुभ है, उतना आपके लिए अच्छा है। बृहस्पति के उपाय यदि करेंगे तो आपको अवश्य राहत मिलेगी, सपोर्ट मिलेगा, आपको भी शांति मिलेगी। संतान गोपाल मंत्र एक है, उस मंत्र का जाप कर सकते हैं या विष्णु जी की पूजा उपासना कर सकते हैं। हर गुरुवार को विष्णु जो प्रतिमा होती है उस पर अभिषेक कर सकते हैं विष्णु के मंत्र से, और या फिर ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र से भी कर सकते हैं, ओम ब्रह्म बृहस्पते नमः इस मंत्र से कर सकते हैं। जो भी आपको इजी लगता है, जो आप उच्चारण में आसानी समझते हैं, वो आप प्रयोग में ला सकते हैं। आइए अब बात करते हैं आपके रोगों की, आपके शत्रुओं की। आपकी राशि से छठे भाव से रोग, कर्ज, कंपटीशन, वाद विवाद, आपके विरोधी, आपसे द्वेष रखने वाले और साथ ही साथ आपका बुरा चाहने वाले, और इसके साथ में कर्ज, कोर्ट कचहरी, वाद विवाद, क्लेश और साथ ही साथ अभाव के बारे में राशि से सिक्स्थ हाउस से देखा जाता है, छठे भाव से देखा जाता है। इस समय काल में April 2020 की मैं बात कर रहा हूं, छठे भाव का अधिपति मंगल है जो इस समय मोस्ट पॉजिटिव है, अर्थात उच्च राशि के हैं, और आपकी राशि के अधिपति भी मंगल देव ही हैं। ऐसी स्थिति में यह समय काल आपको न तो रोगों से लड़ने का मौका देगा, न शत्रुओं से लड़ने का मौका देगा, अर्थात दोनों ही तरफ से आप बहुत सेफ रहेंगे, आप बहुत ही पीसफुल लाइफ गुजारेंगे। चाहे आप कोई बिजनेस कर रहे हैं तो भी आपसे द्वेष रखने वाले आपके कॉम्पिटिटर्स आपसे फाइट नहीं कर पाएंगे, कोई रोगों की स्थिति आपको नहीं देखने को मिलेगी, और जो ऑलरेडी रोगी हैं उनको भी कोई न कोई रोग से बचाव करने के तरीके मिल जाएंगे, दवाइयाँ मिल जाएगी, या ये बोल सकता हूँ कि उन, उनका इम्यूनल सिस्टम इतना स्ट्रांग हो जाएगा कि उनको रोगों की परवाह नहीं रहेगी। तो ये समय काल आपको बहुत सपोर्ट करता है रोगों से भी और शत्रुओं से भी, इसलिए निश्चिंत होकर के अपना समय आप व्यतीत कर सकते हैं, जिंदगी जी सकते हैं।
आइए अब बात करते हैं दाम्पत्य सुख की और आपके प्रेम प्रसंगों की। दाम्पत्य सुख का अधिपति शुक्र है। सप्तम भाव से गृहस्थ सुख, दाम्पत्य सुख, वैवाहिक सुख, ये सब कुछ देखा जाता है। सप्तम भाव पर बृहस्पति की शुभ दृष्टि है। वो बृहस्पति जो कि नीच राशि के, लेकिन उसकी शुभ दृष्टि आपकी राशि सप्तम भाव पर है, भाग्य भाव पर है और गेन भाव पर है, अतः लाभ भाव पर है। ऐसी स्थिति में बृहस्पति नेगेटिव होते हुए भी आपको काफी सहारा दे रहे हैं, काफी आपको पॉजिटिविटी दे रहे हैं, सपोर्ट दे रहे हैं, संबल दे रहे हैं। तो गृहस्थ सुख आपको मिलेगा, लेकिन इसके साथ में कंडीशन है कि राशि से सप्तम भाव में आया हुआ शुक्र, कोई भी कुंडली में सप्तम भाव में शुक्र है, सूर्य है, शनि है, राहु है, ऐसी स्थिति में गृहस्थ सुख में कोई न कोई बाधा जरूर मिलती है, असंतुष्टि जरूर मिलती है, या तो शादी बहुत लेट होती है या फिर विवाह का सुख नहीं मिल पाता है, क्योंकि शुक्र भोग सुख का अधिपति है। कार को भाव नासा है, जिस भाव का कारक है उस भाव में बैठ करके हमेशा सुख की हानि करता है, कमी करता है। शुक्र तो है ही दाम्पत्य सुख का स्वामी, दाम्पत्य सुख का कारक, सप्तम स्थान का कारक है। ऐसी स्थिति में वो सुख देने की स्थिति में नहीं रहेगा। तो इस स्थिति को क्या बोला जाता है? इस स्थिति को बोला जाता है तड़फा तड़फा करके कोई सुख मिलना, क्योंकि शुक्र उस भाव में बाधा कारक रहेगा, बृहस्पति उस भाव पर दृष्टि है, बृहस्पति उस कंडीशन तक लाके छोड़ देगा। ठीक, जब भी किसी की शादी का सवाल आता है तब यह देखा जाता है कि बृहस्पति कितना शुभ है, क्योंकि बृहस्पति धर्म का अधिपति है। बृहस्पति शादी के मंडप तक ला करके आपको छोड़ देगा, लेकिन उसके बाद का कार्य शुक्र के जिम्मे है, मंगल के जिम्मे है और बृहस्पति के भी जिम्मे है। संतान का कारक बृहस्पति होता है, इसलिए भी तो ऐसी स्थिति में आपको गृहस्थ सुख, दाम्पत्य सुख मिलेगा, लेकिन उसके साथ में आपको कुछ न कुछ बाधाओं का सामना करना पड़ेगा। ठीक है, उस बाधाएं कई प्रकार की हो सकती है। आपका जीवन साथी मान लो बहुत ज़्यादा ट्रेवल करते हैं, आपके जीवन साथी मैरीन में, एयरफोर्स में, आर्मी में है या सेना में, फोर्स में है, ये बोला जा सकता है। आपके जीवन साथी कहीं विदेश में है, वो अपने प्रोफेशन में बहुत व्यस्त हैं। जीवन साथी मेल या फीमेल कोई भी हो सकता है। जीवन साथी से मतलब जिनके साथ में आपका विवाह हुआ है, जिनके साथ में आपका दाम्पत्य सुख का रिश्ता है, उसकी बात कर रहा हूं। शुक्र यहां बैठ करके, और शुक्र यहां पर काफी समय तक रहेंगे, 31 जुलाई 2020 तक शुक्र यहीं रहेंगे। 28 मार्च 2020 को शुक्र राशि परिवर्तन किए हैं और 31 जुलाई तक 126 दिन तक शुक्र यहीं रहेंगे। इसलिए आप ये सोच करके चलिए कि ये जो समय 30 जून तक तो बृहस्पति की दृष्टि रहेगी और 31 जून तक, 31 जुलाई तक, माफ कीजिए, 31 जुलाई तक शुक्र यहीं पर रहेंगे। तो एक ग्रह आपको सपोर्ट करेगा, एक ग्रह आपको सुख देने के लिए आगे बढ़ाएगा, दूसरा ग्रह सुख देने में कमी करने के लिए आपको पीछे खिसकाएगा, पीछे खींच देगा। ऐसी स्थिति आ सकती है। इसको आप दुविधा की स्थिति बोल सकते हैं, कश्मकश की स्थिति बोलते हैं। समटाइम आपको सुख मिल जाएगा, समटाइम आपको सुख नहीं मिल पाएगा, ऐसी स्थिति ही रहेगी।
अब बात करते हैं प्रेम प्रसंगों की। उसके लिए पंचम भाव भी जिम्मेदार रहेगा, सप्तम भाव भी जिम्मेदार रहेगा, शुक्र भी जिम्मेदार रहेगा। तो ऐसी स्थिति में पंचम भाव का अधिपति बृहस्पति है, वो बृहस्पति नीच राशि में होते हुए भी सप्तम भाव पर दृष्टि डाल रहे हैं। शुक्र प्रेम प्रसंगों के स्वामी होते हैं, प्रेम प्रसंगों के लिए जाने जाते हैं, कारक होते हैं। ऐसी स्थिति में शुक्र यहां पर जो भी रिलेशनशिप में उनको सपोर्ट करेंगे। बृहस्पति यहां पर सप्तम भाव में, इसलिए सिंगल जो भी लोग हैं उनको भी कोई उनको साथी मिल जाएगा, उनको भी फ्रेंड सर्कल में एंट्रेंस मिल जाएगा, इन्वॉल्वमेंट मिल जाएगा, कोई न कोई फ्रेंड सर्कल उनको हाथ थामने के लिए मिल ही जाएगा जिसके साथ में वो आगे चल पड़े या अपने इमोशन शेयर करने का मौका ढूंढे। ऐसी स्थिति में ये मैं स्पष्ट रूप से कह सकता हूं कि शुक्र, बृहस्पति और साथ ही साथ बृहस्पति की दृष्टि, ये तीनों ही स्थितियां आपके प्रेम प्रसंगों के लिए शुभ है। लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि जो विवाहित हैं वो भी इस चीज़ को अपने लिए सूटेबल कंडीशन मान लें कि चलो मेरे लिए भी बहुत अच्छी कंडीशन है, मैं भी प्रेम प्रसंगों में इन्वॉल्वमेंट हो जाऊं, आगे बढ़ जाऊं, वो स्थिति आपके लिए नहीं कही गई है। जो सिंगल है उनकी मैं बात कर रहा हूं। बृहस्पति की दृष्टि सप्तम भाव पर, भाग्य भाव पर, लाभ भाव पर है। ऐसी स्थिति में जो लोग भी विवाह के लिए ट्राई कर रहे हैं, विवाह के बारे में सोच रहे हैं, विवाह के लिए एफर्ट कर रहे हैं, उन लोगों को सफलता मिल सकती है। 30 जून 2020 से पहले एंगेजमेंट हो सकती है, सगाई संबंध फाइनल हो सकते हैं। आइए अब बात करते हैं आपके कैरियर की, आपके पिताजी के सुख की। राशि से दसम भाव से आपका कैरियर, आपका कारोबार, आपका कर्म, आपका जॉब, रोजगार, दैनिक आमदनी, इसके बारे में देखा जाता है, इसके बारे में विचार किया जाता है। राशि से दसम भाव का स्वामी सूर्य है, जो इस समय एक केंद्र का स्वामी होकर के त्रिकोण भाव में स्थित है। ऐसी स्थिति में इस ग्रह को, सूर्य को योगपूर्ण बोला जाएगा, शुभ बोला जाएगा। और आने वाले 13 April 2020 को सूर्य अगली राशि में प्रवेश कर जाएंगे, अपनी उच्च राशि में चले जाएंगे, तब और ज्यादा शुभ हो जाएंगे और ज्यादा कारगर हो जाएंगे, क्योंकि सूर्य को राशि से छठे भाव में शुभ माना जाता है, कारक माना जाता है, नेगेटिव होने का कोई अंदेशा नहीं है। ऐसी स्थिति में जो आपका कैरियर है और साथ ही साथ सूर्य के मित्र की दृष्टि भी इस समय काल में राशि से दसम भाव पर है, अर्थात आने वाले 13 अप्रैल से सूर्य पर और सूर्य की राशि दोनों पर मंगल की दृष्टि रहेगी। लेकिन अभी भी मंगल की जो दृष्टि है वह शुभ दृष्टि है, राशि से दसम भाव पर मंगल की दृष्टि है। तो आप जो भी गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब कर रहे हैं, गवर्नमेंट सेक्टर में एम्प्लॉय हैं, उन लोगों के लिए समय काल बहुत ज़्यादा शुभ है, जिम्मेदारी का भी है। आपको जो जो असाइनमेंट दिए जाते हैं उसके बारे में बहुत गंभीरता से आपने काम करना चाहिए, अपना 100% देना चाहिए, क्योंकि ये समय काल आपके लिए शुभ है। समय काल आपको अवार्ड रिवार्ड दिला सकता है, आपके किए हुए कार्य आपकी सराहना करा सकते हैं, आपकी प्रसिद्धि दे सकते हैं। आपकी प्रसिद्धि बलवान हो सकती है, बड़ी हो सकती है, उस प्रसिद्धि में चार चांद लग सकते हैं। ये आपके ऊपर है आप कितना ज़्यादा पेन लेते हैं अपने कार्यों के लिए।
जो लोग अनाज का काम कर रहे हैं, जो लोग गवर्नमेंट सप्लाई से संबंधित काम कर रहे हैं, गवर्नमेंट लाइजनिंग का काम कर रहे हैं, वो लोग भी इस समय काल में बहुत ज़्यादा सफल रहेंगे, बहुत ज़्यादा आगे बढ़ पाएंगे। अर्थात उन्हें गेन होने की स्थिति या उनके कामों में वृद्धि होने की स्थिति, एक्सपांशन की स्थिति जबरदस्त रहेगी। जो लोग बिजनेस करते हैं उन लोगों की भी इस समय स्थिति अच्छी रहेगी, सुदृढ़ रहेगी, नेगेटिव होने की अंदेशा नहीं है। जो सब लोगों के साथ में परिस्थितियां हैं उससे आप कुछ बेटर ही देख पाएंगे। अर्थात यदि मार्केट में मंदी है, मार्केट में नेगेटिविटी है, तो उसका कम से कम असर आप पर होगा। मान लीजिए एक सेक्टर है जिसपे 50% असर है, लेकिन आप पर उसका असर 10% ही रहेगा। आप अपने दिमाग से, आप अपनी युक्ति से, आइडिया से कहीं न कहीं अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढ पाएंगे, जिससे आप आगे बढ़ जाएंगे। और मैंने स्टार्टिंग में कहा है, आप में दिमाग की कमी नहीं है, आप में युक्ति बहुत ज़बरदस्त है, आपके पास आइडिया बहुत शानदार है, आप उसमें से निकलने का मार्ग भी ढूंढ लेंगे और समय आपको सपोर्ट कर रहा है। ये बात मैं निश्चित तौर पर आपको कहना चाहता हूँ। जो लोग मेहनत मजदूरी करते हैं उन लोगों के लिए भी मैं ये कहना चाहूँगा, ये समय काल उनको कहीं से भी मजदूरी दिलाए या मजदूरी नहीं मिल करके गवर्नमेंट से डायरेक्ट आपको एड मिले, वो स्थिति भी आ सकती है। अर्थात आप खाली हाथ नहीं रहेंगे, या तो आपको कोई काम मिलेगा या फिर सरकारी सहायता से आपका काम होगा, लेकिन आपकी दैनिक जिन-, जिंदगी है, दैनिक दिनचर्या वो चलती रहेगी। अब बात करते हैं पिता के सुख की। तो इस समय काल में एक केंद्र का अधिपति त्रिकोण भाव में है, सूर्य दसम भाव का अधिपति भी है और सूर्य दसम भाव का कारक अर्थात पिता का कारक भी सूर्य ही है। दोनों कंडीशन में आपके लिए स्थिति बेटर है, शुभ है, इसलिए आपके पिताजी का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, वो जिस भी प्रोफेशन में उसमें भी बहुत प्रगति करेंगे और घर का वातावरण भी अच्छा रहेगा और आपको जो अपेक्षा है उनसे वो भी पूरी हो सकती है, वो सपोर्ट भी आपको मिलने वाला है। आप अब बात करते हैं यात्राओं की। राशि से बारहवां भाव यात्राओं का है, खर्च का है, सुख सुविधाएं भोगने का है, साथ ही साथ मोक्ष का भी है। जो भी हमारे पास में है वो सारी स्थितियों का नाश का भी राशि से बारहवां भाव ही है। पैसा आपने अर्न कर लिया, पैसा आपने कमा लिया, फिर आप क्या करेंगे? खर्च करेंगे, खर्च का घर बारहवां है। ऐसी स्थिति में शनि की दसवीं दृष्टि है वो बारहवें भाव पर है, वहां पर की शनि उच्च का होता है और उस भाव का अधिपति शुक्र है जो स्वराशि का है। ऐसी स्थिति में आप यात्राओं पर पैसा ज़्यादा खर्च कर सकते हैं, लेकिन संतुष्ट नहीं होंगे। या तो आपकी यात्राएं ज़्यादातर कैंसिल हो जाएंगी और ये फिर यात्रा बीच में आपको अधूरी छोड़ करके आना पड़ेगा, और या फिर यात्राओं का उद्देश्य पूरा नहीं होगा।
तो जो भी प्लान करना है बहुत सोच समझ के प्लान करना है। एक के साथ में दूसरा प्लान भी रेडी होना चाहिए। एक प्लान यदि कारगर नहीं होता है तो आपका साइड लाइन पे दूसरा प्लान क्या है जिससे आप अपनी यात्रा को पूरा कर पाएं। यह सोचते समझते हुए यात्रा का प्लान बनाएं और एक्स्ट्रा बजट लेकर के चलें, क्योंकि वापस आने में यदि आपके पास बजट नहीं हुआ तो आप बीच में अटक सकते हैं। ये था April 2020 के लिए आप Vrishchik rashi वालों के लिए राशिफल। अब बात करते हैं विशेष उपाय की। आप कोई रत्न धारण करना चाहते हैं, कोई भी आस पड़ोस का जो भी व्यक्ति थोड़ा सा भी ज्ञान रखता है, उसने आपको कुछ भी रत्न बोल दिया, आप उस रत्न को खरीद करके पहनने स्टार्ट कर देते, पहनने लग जाते हैं। क्या उससे कोई आपको फायदा हुआ? ज़्यादातर लोग गलत धारणाओं में गलत व्यक्तियों से पूछ करके रत्न धारण करते हैं और उसके बाद में ज्योतिष को गाली देते हैं कि हमने ये पहना, हमने इतने पैसे खर्च किए, उसके बावजूद भी हमको फायदा नहीं हुआ। तो थोड़ा सा प्रयास आप और कीजिए कि आपकी जन्म कुंडली या जन्म राशि के अनुसार कौन सा रत्न पहनना चाहिए, वो यदि आप धारण करेंगे तो आपको नुकसान नहीं होगा। रत्न सपोर्टिव एलिमेंट की तरह काम करते हैं। हर व्यक्ति चाहता है कि उसको जीवन में सुख मिले, हर व्यक्ति चाहता है कि उसे मान सम्मान मिले, प्रसिद्धि मिले, और हर व्यक्ति चाहता है कि उसका भाग्योदय हो, भाग्य का साथ मिले, भाग्य का सहयोग मिले। ऐसी स्थिति में जीवन का रत्न मंगल है, आपका कारक रत्न या प्रसिद्धि का रत्न, कैरियर का रत्न, नेम फेम का रत्न वो है पुखराज है, और साथ में भाग्य का रत्न मोती है। इसलिए आप मोती, मूंगा और पुखराज तीनों को एक साथ में, चाहे रत्न या उपरत्न, एक साथ में पहन लेंगे तो उसे हम अपनी भाषा में, ज्योतिष की भाषा में श्री भाग्यवृद्धि रत्न लॉकेट कहते हैं। आप इन तीन रत्नों को एक साथ में धारण करके पॉजिटिव स्ट्रेंथ पा सकते हैं, पॉजिटिव फल पा सकते हैं। और इसके बाद में, इसके बारे में यदि कुछ अधिक जानना है, ये लॉकेट तीन रत्नों का प्राप्त करना चाहते हैं तो जो जोधपुर ऑफिस नंबर है उस पर फ़ोन कीजिए, अपनी जिज्ञासा शांत कीजिए, और यदि आपको चाहिए तो आप उनको बोल सकते हैं स्टाफ को, वो आपको घर बैठे पहुंचाने का पूरा पूरा प्रयास करेंगे। लेकिन सिर्फ रत्न धारण करने से ही स्थिति पूरी स्पष्ट नहीं होती है। जीवन में यदि आगे बढ़ना है, जीवन में यदि सफल होना है, तो अपना लक्ष्य निर्धारित करिए और अपनी जन्म कुंडली को किसी विशेषज्ञ को दिखाइए कि आपकी कुंडली में क्या विशेष योग है, क्या राजयोग है, कौन सी उम्र में आपका भाग्योदय हो सकता है और उसका कितना फल आपको मिलेगा। ऑफ कोर्स आपको फल कर्म करके ही मिलेगा, लेकिन कर्म कौन सी दिशा में करना है यह भी तो जरूरी है। बारिश हो रही है और एक व्यक्ति खड्डा खोद रहा है, वो खड्डा कभी पूरा खोद ही नहीं सकता। बारिश के साथ धूल मिट्टी उसके खड्डे को बढ़ती रहेगी और वो व्यक्ति दिमाग का इस्तेमाल नहीं करेगा, अपनी परिस्थितियों को नहीं देखेगा, तो वो व्यक्ति कभी भी उस काम में सफल नहीं हो सकता। यही बात आपके भविष्य पर भी लागू होती है। आप कर्म करते चले जाएंगे, लेकिन उसके साथ में आपने निर्धारण नहीं किया है कि आपका लक्ष्य क्या है, किस क्षेत्र में आपको आगे बढ़ना है, क्या बाधाएं आ सकती है।
कौन से क्षेत्र में शिक्षा लेनी चाहिए, कब मकान बनेगा, कोर्ट कचहरी चल रही है उससे निपटारा कब हो सकता है, विवाह कब हो सकता है, संतान का सुख कब है, आपको कैरियर का सुख कब है, नौकरी करनी चाहिए या व्यापार करना चाहिए, व्यापार करना चाहिए तो कौन से क्षेत्र का करना चाहिए। बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं जिसका जवाब ज्योतिष के माध्यम से ढूंढा जा सकता है। और इसीलिए मैं कहता हूं कि ज्योतिषी नहीं बोलता है, ग्रह बोलते हैं। ज्योतिषी तो सिर्फ उनकी भाषा समझता है, इसलिए वो उनकी भाषा आपके सामने बोलता है जो आप समझते हैं। यदि आपको मिलना है कभी, अपनी कुंडली का विश्लेषण कराना है, अपनी जिज्ञासाओं को शांत करना है, तो जिन शहरों में मेरे समस्या समाधान शिविर लगते हैं अर्थात मेरे अपॉइंटमेंट्स होते हैं, उन शहरों में आप अपॉइंटमेंट लेकर के मिल सकते हैं। अन्यथा आप कोई भी किसी भी देश में रहते हो, किसी भी शहर में रहते हो, टेलीफोनिक कंसल्टेंसी के माध्यम से भी आप संपर्क स्थापित कर सकते हैं। आप और मैं आपकी कुंडली पर विश्लेषण कर सकते हैं, चर्चा कर सकते हैं, उसका उपाय ढूंढ सकते हैं। तो कोई भी ऐसी मन में दबी हुई इच्छा है, जिज्ञासा है, आपका लक्ष्य है, उसके बारे में अनजान मत बने रहिए। उसके बारे में ज़्यादा सोचने की जगह सही ढंग से परामर्श लीजिए ताकि समय पर आप अपने लक्ष्य तक पहुंच पाएं या अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ पाएं। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और बहुत आवश्यक है जीवन में। इस एपिसोड में बस इतना ही। आशा करता हूं यह राशिफल आपके लिए उपयोगी रहेगा। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना, अपने परिवार का, अपने घर के छोटे-छोटे बच्चों का और घर के बुजुर्गों का विशेष ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत-बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।